नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ADDA GURU पे। इस साल वर्ल्ड कप में बैक टू बैक विनिंग किया है और भाई क्या रिजल्ट आए हैं। ग्रैंड लीग में ट्रम्प कार्ड पिक्स ऐसे बता रहा हूं कि भाई लोग जो हैं तीन चार पंद्रह सोलह रैंक तक ला रहे हैं। आप लोग क्या मिस कर रहे हो भाई? देखिए इस वीडियो को शुरू से एंड तक। आज का match India versus South Africa दो बजे खेला जाएगा ईडन गार्डन में। तो कौन कौन से ट्रम्प पिक्स होंगे, कौन स्मॉल लीग के खिलाड़ी होंगे, सब चीज़ बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले दो काम कर लेना। एक तो भाई सबसे पहले रिजल्ट देख लेना ADDA GURU फैमिली का, टेलीग्राम में जुड़ के। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, पहले कमेंट में भी मैंने पिन करके दिया है, या फिर at the rate real ADDA GURU search कर सकते हो। दोस्तों मेरे नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल खुले हुए हैं, मैं फ्री में टीम देता हूं, बच के रहिए उन फ्रॉड लोगों से, आसानी से जुड़िए। डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेशन में मैंने लिंक दे दिया है टेलीग्राम का, ब्लू कलर का दिखेगा, जैसे क्लिक करोगे टेलीग्राम पे आ जाओगे, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और दूसरा काम आपको करना है, इस वीडियो को शुरू से एंड तक आपको देखना है। चलिए बात करते हैं आज के मैच में कौन आपको विन करवाने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं India versus South Africa. Points table के दो दिग्गज टीम, ज़बरदस्त ये मैच रहेगा, सबकी आंखें लगे रहेंगे कि आज साउथ अफ्रीका को इंडिया कैसे मज़ा चखा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे पावर प्ले गेंदबाज साउथ अफ्रीका की तरफ से मार्को यानसेन, जो पावर प्ले में डेफिनेटली भाई दो दो विकेट चटका रहे हैं, हर बार चटका रहे हैं। गेंद ऐसे पिच पे लगता है और ऐसे बाउंस हो जाता है। भाई रोहित शर्मा है इसमें माहिर, याद होगा पुल शॉट मारते हैं और पुल शॉट सीधा बल्ले से जाता छक्के की ओर। तो भाई इस मैच में ये चीज़ आए तो मज़ा ही आ जाए, ठीक है। तो रोहित शर्मा को लेना मत भूलिएगा इस मैच में। लास्ट मैच में मैंने साफ साफ कह दिया था कि रोहित शर्मा पे इस मैच में श्रीलंका के खिलाफ भरोसा नहीं है, और वैसा ही हुआ, चार रन बनाकर आउट हो गए। आज के मैच में बहुत उम्मीदें हैं, अगर इंडिया जीतता है तो रोहित शर्मा के बल्ले से पुल शॉट का भरमार देखने को मिल सकता है आज के मैच में। आइए बात करते हैं आगे और क्या देखने को मिल सकता है। सबसे पहले पिच रिपोर्ट जा, जान, जान लेते हैं। बल्लेबाजी के लिए बहुत अनुकूल है, बहुत बढ़िया है। चार सौ चार रन बनाए जा रहे हैं, दो सौ सत्तावन का ऑन एन एवरेज स्कोर है। लेकिन इंडिया भी जानता है कि सामने साउथ अफ्रीका है, तीन सौ साढ़े तीन सौ के नीचे भाई रन नहीं होने चाहिए अगर मैच जीतना है।
साउथ अफ्रीका भी अच्छे से जानता है कि हम हर बार 400-400 तक 350 से 400 रन बना रहे हैं, इंडिया को इतना टारगेट देना पड़ेगा। तो भैया कौन होंगे इंपॉर्टेंट, आइए जान लेते हैं। पेसर्स को लास्ट छः मैच में इक्कीस विकेट मिले हैं, स्पिनर्स को 28 विकेट मिले हैं। विकेट स्पिनर्स को कम मिल रहे हैं, फास्ट बॉलर्स को थोड़े ज़्यादा मिल रहे हैं। क्या इस मैच में स्पिनर्स को विकेट फिर से कम मिलेंगे? जी नहीं। साउथ अफ्रीका स्पिन के सामने थोड़ा सा डगमगाता है। याद दिला दे वो दिन जब नीदरलैंड ने मजा चखा दिया था साउथ अफ्रीका को। कैसे चखाया था? स्लो पिच और स्पिनर्स का बोलबाला याद होगा आपको। इसीलिए इंडिया के पास में पावरफुल स्पिनर्स होने की वजह से ये मैच इंडिया स्पिन की वजह से जीत सकता है। भले ही मुझे तो इतना उम्मीद है कि पिच से स्पिनर्स को मदद मिले, ऐसा पिच दे दे तो साउथ अफ्रीका को मज़ा चखाने में मज़ा आएगा। मगर अगर फ्लैट विकेट दिया गया तो दोनों के बीच में बहुत ही ज़बरदस्त बल्लेबाजी का टक्कर देखने को मिल सकता है। अभी तो पिच रिपोर्ट कुछ भी नहीं है, बाकी आपको टेलीग्राम पे ज़रूर बताऊंगा। टेलीग्राम पे पिच रिपोर्ट ज़रूर देखिएगा, इस मैच में पिच रिपोर्ट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही साथ में आपको मैं बता दूं, जो मेरे भाई लोग हैं, ADDA GURU की फैमिली है, लगातार ग्रैंड लीग में टॉप रैंक्स ला रहे हैं। कैसे ला रहे हैं? मैं जिन पंटर्स वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूं, जो मैं समझा रहा हूं, उनको अच्छे से समझ में आ रहा है और वो कुछ रिस्क लेते हैं जो हम टीम टेलीग्राम पे नहीं शेयर करते, सीधा सीधी वीडियो में समझाते हैं, उस किस्म का टीम बनाते हैं और भाई grand league, mini grand league बहुत ज़बरदस्त जीत रहे हैं और आग भी लगा रहे हैं। आप भी लगा सकते हैं, अच्छे से सुनिए, समझिए। विजन 11 पे 5 करोड़ का मेगा ग्रैंड लीग है, 20 लाख रुपए आप अपने खाते में डाल सकते हैं। फ्री में खेलने का आदत डालिए, क्योंकि पैसा है भैया, पैसा ही सब चीज़ है। पैसे के लिए आप खेल रहे हैं, पैसे के लिए हम काम कर रहे हैं। फ्री का 1 लाख रुपए गिव अवे अगर मिस करते हैं तो पैसे दे के, पैसे दे के खेलने में भाई कोई मजा नहीं है। ये तो आपकी सरासर बेवकूफ़ी है कि 1 लाख का गिव अवे आप मिस कर रहे हैं। तो जल्दी से जाइए, डाउनलोड कीजिए विजन 11, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है और ये अपॉर्चुनिटी मिस मत कीजिए। आइए जानते हैं इंडिया और श्रीलंका, साउथ अफ्रीका के पॉसिबल प्लेइंग 11। रोहित शर्मा खेलने वाले हैं, शुभमन गिल खेलने वाले हैं, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, राहुल, सूर्य कुमार यादव, जाडेजा, शामी, कुलदीप, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, ये आपको खेलते हुए दिखेंगे। साथ ही साथ में अगर मैं बात करूं, आपको दिखने वाले हैं साउथ अफ्रीका की तरफ से Quinton de Kock, Henriques, Temba Bavuma, Markram, Klaasen, Miller, Marco Jansen, Gerald Coetzee, Kagiso Rabada, Keshav Maharaj, Lungi Ngidi, ये आपको खेलते हुए दिखने वाले हैं। आगे बात कर लेते हैं स्टैट्स की। कौन मेरे स्मॉल लीग में रहेगा, किसको ग्रैंड लीग में रखना है, ए टू जेड भाई अब समझ जाइएगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरा शक्ल इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि मैं ये वीडियो टैब में बना रहा हूँ, स्क्रीन फेस कैम से नहीं बना रहा। इंपॉर्टेंस फुल दीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। Rohit Sharma right hand batsman, समझाया हूँ क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे, कौन से शॉट में माहिर है। तैंतीस का इनका एवरेज रहा है साउथ अफ्रीका के सामने, इस मैच में बैक कर सकते हैं। लास्ट मैच में चार बनाए हैं, रेगुलरली रन बना रहे हैं तो इम्पोर्टेंट रहेंगे, ठीक है, रखिएगा। मेरे स्मॉल लीग टीम में रहेंगे, भले ही चले ना चले, दोनों के लिए अच्छे रहेंगे, ठीक है। शुभमन गिल बढ़िया रहा, लेकिन इस वर्ल्ड कप में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा। साफ साफ कहा था कि लास्ट मैच में एक अच्छा पारी आ सकता है, देखो 92 रन बनाकर आए हैं। रेगुलरली थोड़ा सा कम चल रहे थे। मैंने साफ साफ कहा था कि अब श्रीलंका के सामने अच्छा पारी आने की उम्मीद करते हैं, क्योंकि दो पारी बहुत, दो तीन पारी बहुत ख़राब आ रहे हैं जब से ये इंजर्ड हुए, इंजरी से बाहर आए हैं, बीमारी से बाहर आए कह सकते हैं, उसके बाद में पारी अच्छा नहीं आ रहा था। तो एक बड़ा पारी लास्ट मैच में आ चुका है, लोगों का फिर से फोकस होगा। मैं भी फोकस पे हूँ, फोकस कर रहा हूँ, लेकिन फोकस लोग जो नहीं कर रहे वो ये है कि रबाडा ने दो बार आउट कर रखा है, रबाडा ने बनाया है कबाड़ा, ग्यारह बॉल पे दस रन देकर भाई दो बार आउट कर चुके हैं। तो भाई लोग इम्पोर्टेंस जानते हैं वो सारे लोग कि ऐसे ट्रम्प कार्ड पिक्स जिनको हमको पिक करना चाहिए इस मैच में, किसके जगह पे रिस्क लिया जाए, ये नहीं समझ पाते हैं। तो मैं आपको समझा रहा हूँ, उनके प्रॉब्लम्स, उनकी वीक पॉइंट्स बता रहा हूँ जो आप लोग देखकर रिस्क ले सकते हैं। तो अब पहली बात कि शुभमन गिल पे रिस्क लिया जा सकता है या नहीं। स्मॉल लीग पे देखो सब लोग लेके आएंगे, रख के चलिए, आपको डर लगता है, डर के आगे जीत है, कभी हार भी है, लेकिन जो रिस्क टेकर्स हैं वो ऐसे काम अक्सर कर देते हैं और अक्सर वन साइडेड विन कर जाते हैं। रबाडा के सामने है स्ट्रगल। एक ट्रम्प कार्ड पिक लेने के लिए बड़ा खिलाड़ी ड्रॉप करना होता है, तो ड्रॉप करने के लिए रोहित शर्मा का लास्ट मैच अच्छा हुआ नहीं है, कोहली को लोग करते नहीं है, तो यहाँ शुभमन गिल का आंकड़ा थोड़ा ख़राब है, कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि चलेंगे नहीं, ऐसा नहीं है कि ये अच्छा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ख़राब परफॉर्मेंस आएगा, आ सकता है, मगर रिस्क भी ऐसे खिलाड़ियों पे ही लिया जाता है। दो बार आउट कर चुके हैं, तो ग्रैंड लीग में आप छोड़ने की एक रिस्क ले सकते हैं बड़े खिलाड़ी पे, ठीक है।
आगे आते हैं, विराट कोहली 59 का इनका एवरेज रहा है, बहुत अच्छा रहा है भैया। रेगुलरली वर्ल्ड कप में रन बना रहे हैं, एक ज़ीरो जाते हैं, 88, 95, 103, 55, 85, नहीं करते लोग ड्रॉप, और आप भी मत कीजिए। स्मॉल लीग का तो खिलाड़ी रहेंगे रहेंगे, लेकिन बड़ा खिलाड़ी है तो ग्रैंड लीग का भी खिलाड़ी है, बड़ा खिलाड़ी मतलब बड़ा ग्रैंड लीग। तो ये भाई रख के चलिए, गलती कुछ खास करते नहीं है। केशव महाराज ने दो बार फंसा रखा है, लेकिन जब तक वो आएंगे केशव महाराज तब तक विराट कोहली हो सकते हैं अच्छे खासे रन भी बना जाए, या थोड़े से आ भी सकते हैं कि दूसरे के सामने स्ट्राइक रेट दे दिया। प्रेशर में विकेट गंवाते हैं, फर्स्ट इनिंग बल्लेबाजी में बहुत अच्छे कमाल के पिक होंगे। श्रेयस अय्यर 9 मैच में 48 का इनका एवरेज रहा है साउथ अफ्रीका के सामने, रेगुलरिटी बहुत बढ़िया कर रहे हैं। देखो भाई लास्ट मैच में भी 82 रन बनाकर आए हैं। लोग तीन ही खिलाड़ी सोचते हैं, मैं साफ साफ बोला था ट्रम्प कार्ड पिक श्रेयस अय्यर को बना सकते हैं। इस मैच में भी बोल रहा हूँ, श्रेयस अय्यर के स्टैट्स अच्छे हैं, आंकड़े अच्छे हैं साउथ अफ्रीका के सामने। कुछ टीम में खासकर ग्रैंड लीग में ट्रम्प पिक्स का इस्तेमाल कीजिए बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करके। अब कहाँ करना है दोबारा नहीं बता सकता, ये आपकी मन की मनोकामना है, इच्छा है, अगर करना चाहो तो करिए, इस्तेमाल करना ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। आगे बात करते हैं केएल राहुल, 4 मैच 25 का एवरेज है। अब दिक्कत ये है कि केएल राहुल भी अच्छा कर रहे हैं, इस ग्राउंड पर भी अच्छा किए हैं। 3 पारी खराब आ चुका है, खराब मतलब इन द सेंस बहुत बढ़िया पारी नहीं है, लेकिन भैया इस मैच में फिर से एक उम्मीद जगा सकते हैं केएल राहुल। लोग क्विंटन डिकॉक को लेते हैं, फिर सोचते केएल राहुल को ही ड्रॉप कर दिया जाए, तो भैया केएल राहुल भी इस मैच में ट्रम्प पिक की भूमिका या फिर ज़बरदस्त रोल अदा कर सकते हैं, क्योंकि लोग ड्रॉप करने की सोचते हैं और जहां ड्रॉप करने की सोचते हैं वहीं पे गेम शुरू हो जाता है। तो आपकी मर्जी ये है क्या करना चाहते हो। विकेट कीपिंग से भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलते रहते हैं। सूर्य कुमार यादव एक ही मैच खेले साउथ अफ्रीका के खिलाफ, 39 का इनका एवरेज रहा है। आपको याद दिला दूं, दो खिलाड़ी ने बढ़िया परफॉर्मेंस दे दिया, रोहित शर्मा, विराट कोहली, दोनों ने अच्छे परफॉर्मेंस दे दिए, दोनों 30-35 ओवर तक बच गए, 100-100 रन दोनों ने मार दिए या 150 से ऊपर मार दिए। तो साफ-साफ ये चीज़ दर्शा रहा है कि 40 ओवर जैसे ही पहुंच रहा है उस टाइम पे सूर्य कुमार यादव की एंट्री दे सकते हैं एज अ टी ट्वेंटी खिलाड़ी, के की टी ट्वेंटी में माहिर हैं भैया, रन बनाने के लिए स्ट्राइक रेट बहुत हाई है।
श्रेयस अय्यर का तो उतना है भी नहीं, के एल राहुल का उतना है नहीं। शुम यहाँ पर सूर्य कुमार यादव को प्रमोट कर दिया जा सकता है as a T twenty player last में रन देखने की, क्योंकि रन चाहिए भैया, साउथ अफ्रीका के सामने रन चाहिए। तो यहाँ पे भी एक मैच में थर्टी नाइन रन बना के आए हैं, बढ़िया ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं आपके लिए। सोचना ये है कि आप इन तीनों में से किसको ट्रम्प पिक बना रहे हैं। होपफुली आशा करता हूँ मज़ा आया होगा, समझ पाए होंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना। जाडेजा को जी हाँ, बल्लेबाजी में अगर थोड़ा बहुत मदद मिला, बल्लेबाजी अच्छा करते हैं, नौ मैच में दस विकेट भी निकाल चुके हैं। थोड़ा सा बैटिंग बैकअप रखना होगा क्योंकि एक साउथ अफ्रीका टीम है, रन बहुत ज़्यादा बनाते हैं। पहले इनिंग में सेकंड इनिंग में रन की ज़रूरत है, रन का ही ज़रूरत है, तो रन से जडेजा भी थोड़ा सपोर्ट दे सकते हैं, मेरे स्मॉल लीग टीम में जगह बना सकते हैं। अभी तक तो एट्टी परसेंट चांस है, ठीक है। स्पिन के सामने साउथ अफ्रीका फंसता भी है, इसलिए भी मैं थोड़ा बैक कर रहा हूँ। शामी रेगुलरिटी देखो भाई, पाँच विकेट, चार विकेट, पाँच विकेट, क्या मतलब यहाँ पाँच विकेट क्या किया था इंडिया के भाई सेलेक्टर्स ने कि शामी को बिठा रखा था। ये धुआं उठा रहा है और ये था कहाँ भैया, कुछ नहीं है, जहाँ भी थे भैया मज़ा दिला रहे हैं। बहुत बढ़िया बॉलिंग चल रहा है शामी का, लेके चलिए भैया, बढ़िया कर रहे हैं। लेकिन रेगुलर बढ़िया करने वाले मुंह के बल गिरते भी हैं, मतलब आउट थोड़े से क्या है ना, साउथ अफ्रीका है, रेस्पेक्ट दे दे कि भैया शामी को थोड़ा सा बच के खेलो, अच्छा चल रहा है बंदा, अच्छे फॉर्म में है, रुक के खेलो। तो उसकी जगह पे सिराज को बहुत सारे विकेट मिल भी सकते हैं। लास्ट मैच में भी सिराज ने अच्छे किए थे। तो सिराज बाकी कुलदीप के सामने भाई रन बना नहीं सकते, स्पिनर हैं, और ये तो भाई दस मैच में चौबीस विकेट चटका चुके, स्पिन के सामने फंसते हैं। तो ये प्रॉब्लम तो है, बस थोड़े फास्ट बॉलर्स अच्छे करने चाहिए इंडिया के, तो भैया मैच अपने हाथ में है। बुमराह की बात करूं, ग्यारह मैच में सत्रह विकेट निकाल चुके हैं, इन्होंने भी बढ़िया कमाल कर रखा है, बढ़िया पिक रहेंगे। सिराज तीन मैच में पाँच ही विकेट निकाले हैं और इसी के सामने ये अटैक करने की सोच सकते हैं सिराज को। इस मैच में भी सिराज का, मोहम्मद सिराज एक ट्रम्प कार्ड पिक इस्तेमाल हो सकते हैं, ध्यान में रखिएगा, क्योंकि भैया लोगों ने ड्रॉप किया है, वहीं ग्रैंड लीग का पंटर बना है। जहां यहाँ विकेट नहीं देना चाहेंगे, यहाँ विकेट देना नहीं चाहेंगे, पेलना चाहेंगे मोहम्मद सिराज को, पेलने के चक्कर में कैच आउट, ये यहाँ खिलाड़ी खड़ा है, ठीक है, कैच आउट हाथ उठा के, तो भैया कैच आउट हो जाते हैं ज़्यादातर। तो सिराज जो है इस मामले में माहिर है। तो ये आपका ट्रम्प पिक है। होपफुली इंडिया की तरफ से भैया क्लियर है आपका कि क्या क्या हो सकते हैं। तो टीम में कौन कौन होंगे वो सारा चीज़ मैं आपको बाद में समझाऊंगा।
क्विंटन डिकॉक बात करते हैं, 56 का एवरेज है विकेट कीपिंग में, तो वैसे भी लेना ही है किसी को। और इस टीम की तरफ से रेगुलर देखो 114, 174, 109 <laughs> रखिए अपने टीम में। क्विंटन डिकॉक है, लेफ्ट हैंड ही है, बुमराह ने दो बार फंसा रखा है। इस मैच में कुछ ऑफ स्पिनर ऐसा ना हो कि इंडिया कोई एक्सपेरिमेंट करके ऑफ स्पिनर लेके आ जाए, क्योंकि क्विंटन डिकॉक जो है लेफ्ट हैंड ही है और बढ़िया कर रहा है, तो सारा फोकस क्विंटन डिकॉक पे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो जसप्रीत बुमराह के ओवर्स तो आ ही रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। थोड़ा रिस्क लेना चाहो तो ले भी सकते हो। पहले इनिंग में बॉलिंग आता है तो देखिए, दूसरे इनिंग में थोड़ा रिस्क भी ले सकते हैं जसप्रीत बुमराह पे। टेम्बा बाबूना का भी भाई 40 का इनका एवरेज आया इंडिया के सामने, बढ़िया कर रहा है बंदा। थोड़ा बैटिंग ज़्यादा बैट्समैन लेके टीम बना सकते हो आप लोग। रेगुलरिटी कुछ आया नहीं है खास, ठीक है। डुसैन की बात करें भाई, 4 मैच में 240, 120 का इनका रन है। इंडिया के सामने बहुत रेगुलरिटी कर रहे हैं। लास्ट मैच में भी 133 बना के आए हैं, 108 यहाँ बना रहे हैं, 60 यहाँ बना रहे हैं। बहुत बढ़िया भैया, बढ़िया चल रहे हैं, फॉर्म में है बंदा। Small league Quinton de Kock small league, ठीक है, दोनों का नाम मैंने ले लिया है। मार्करम 12 मैच में 2 ही विकेट निकाले हैं, 24 का इनका एवरेज रहा है। अगर किसी का साउथ अफ्रीका के सामने रिस्क लेने का मन करे, क्योंकि देखो ऑफ स्पिन करवाएंगे, लेफ्ट हैंड ही है नहीं इंडिया के सामने, ठीक है, तो भैया मार्करम पे थोड़ा रिस्क ले सकते हो। तो रिस्क अगर लोगे तो एक बड़ा खिलाड़ी पे रिस्क लिया, छोटे खिलाड़ी को पिक किया, यही ट्रम्प कार्ड पिक है, ठीक है। वैसे मार्करम स्मॉल लीग के लिए अच्छे खिलाड़ी हैं, रन बना सकते हैं। रेगुलरिटी देखो 90, 60, 42, 56, बड़ा खिलाड़ी, बड़ा नाम, अच्छा कर रहा है, हो सकता है इंडिया के सामने अच्छा कर जाए। तो ये स्पिन फ्रेंडली विकेट पे तो बढ़िया ही रहता है। क्लासेन भाई रेगुलरिटी 15 49 का इनका एवरेज है, इंडिया के सामने अच्छा कर रहा है। यहाँ पर 90, यहाँ पर 109, अब क्या ही क्या है, इतना अच्छा तो कर ही रहा है बंदा। लीजिए अपने टीम में जगह बनाइए क्लासेन के लिए स्मॉल लीग टीम में। मिलर 27 का स्मॉल लीग टीम में ड्रॉप कर रहा हूँ। लास्ट मैच में भाई 59 बना के आए थे, अब करना प्रमोट इंडिया के सामने, प्रमोट कर दिए थे, दो अच्छे खेल गए थे, ठीक है, हुसैन और भाई क्विंटन डिकॉक अच्छे खेल गए थे, मिलर को प्रमोट कर दिया था। इनका तो बैटिंग ऑर्डर कभी नीचे कर देते, कभी ऊपर, कुछ भी फिक्स नहीं है। बाबू मा करके रहा है। मार्को यानसेन को देख लो, यहाँ 3 विकेट, यहाँ 3 विकेट, यहाँ 2 विकेट, रेगुलरिटी विकेट निकाल रहा है। इंडिया के सामने भैया फ्लॉप हो गया, 2 मैच में अभी तक विकेट नहीं मिला। क्या कहा था रोहित शर्मा का भाई, पुल शॉट मारेगा फोड़ देगा। तो भैया मार्को यानसेन इस मैच में उम्मीद करते हैं फ्लॉप हो जाए, ठीक है, बैटिंग से भी कुछ खास कर नहीं रहे। गिराल्ड कोटजे खेले नहीं है, रेगुलरिटी रन आ रहे हैं, विकेट निकाल रहा है, 2 विकेट, 2 विकेट, 3 विकेट, 3 विकेट, 1 विकेट, 3 विकेट, बहुत बढ़िया। इस मैच में इनको हटवा हरवाओ, इनके जो अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस आए ना, गिरवाओ इन्हें। रबाडा 1-2 विकेट, 1-2 विकेट निकाल रहे हैं, 9 मैच में 20 विकेट निकाल चुके हैं इंडिया के सामने, बढ़िया किया है इंडिया के सामने। रखिए भैया स्मॉल लीग टीम में जगह हो तो।
केशव महाराज पाँच मैच में चार विकेट, स्पिन अच्छे खेलते हैं इंडिया भैया, बाहर करने की कोशिश करो जितना रख सको, ठीक है। हाँ पहले इनिंग में बहुत बैटिंग आता है और आपको लगता है ना कि भाई ये एक अच्छा हाई स्कोरिंग होगा और सेकंड इनिंग में बहुत पिच जो है बहुत स्लो हो जाएगा, उस कंडीशन में ले सकते हो। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से भाई इंडिया जो है स्पिन तो अच्छा खेल जाता है, लेकिन प्रेशर में कई बार विकेट मिल जाते हैं। तो केशव महाराज को यहाँ पे भी चार विकेट मिले हैं। ग्रैंड लीग का ट्रंप कार्ड पिक बना के चलिए आप लोग, ठीक है। ट्रंप कार्ड पिक, अगर साउथ अफ्रीका ने अच्छा खेला और इंडिया का किसी तरीके से बुरा हालत हो गया ना, तो ये केशव महाराज विकेट निकाल के ले जाएगा, ध्यान में रखिएगा, लिखवा कर लो उस कंडीशन में। लुंगी नगड़ी नौ मैच में सत्रह विकेट इंडिया के खिलाफ कैसे दे दिया इनको विकेट इतना, ठीक है। बाकी फास्ट बॉल तो अच्छा खेल जाते हैं। पहले इनिंग में बॉलिंग आएगा तो एक ट्रंप कार्ड पिक रख सकते हो, क्योंकि भाई स्पिन तो अच्छा खेल जाता है इंडिया, फंसेगा तो भाई फास्ट बॉलिंग पे फंसेंगे। और इंडिया के सामने ये आंकड़े अच्छे कैसे हो गए मुझे समझ में नहीं आ रहा। चलो जो भी हो, टीम कॉम्पोजिशन देख लेते हैं एक बार। इसमें ज़्यादा फोकस मत करिएगा क्योंकि यहाँ मैंने टीम बना के भाई एडिटर को भेजना होता है तो ऐसे नॉर्मली भेज दिया था। मैं आपको बता देता हूँ क्या होने वाले हैं, कौन कौन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आइए टीम कॉम्पोजिशन पे चलते हैं भैया। तो यहाँ पर से क्विंटन डिकॉक इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। फिर भी मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ जिससे कि आप लोगों को थोड़ा सा ना दिख जाए। तो यहाँ पर से भैया कौन कौन है, क्विंटन डिकॉक, क्लासेन, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रेसिवेंटर डूसन यहाँ पर से वो भी अच्छा कर रहे हैं, उनको भी ट्राई करने की कोशिश कीजिए। रोहित शर्मा, शुभमन गिल के जगह पे डूसन ट्राई कर लो, हो गया काम, ठीक है। डूसन हो गया, सूर्य कुमार यादव हो गए, मार्को एंसन रेगुलरिटी फ्लॉप रहे हैं तो यहाँ पर वाइस कैप्टन दे रखा है क्योंकि अच्छा कर रहे हैं, इस वजह से लोग बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। मैं अभी के लिए सोच सकता हूँ ड्रॉप ही कर दूँ, ठीक है। मार्करम को कोई ड्रॉप करके मैं बल्लेबाज ले लूँ, अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच है ज़्यादा से ज़्यादा बल्लेबाज लीजिए। जाडेजा ठीक ठाक है, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप, मोहम्मद शमी इंपॉर्टेंट है, तो ये सारे अच्छे कर रहे हैं, ये सारे रहेंगे। आइए टीम कंपोजिशन देखते हैं क्योंकि ड्रीम पे कोई दिक्कत है नहीं। क्विंटन डिकॉक रहने वाले हैं, क्लासन रहने वाले हैं अपने टीम में, ठीक है। रोहित शर्मा रहने वाले, विराट कोहली रहने वाले हैं, सूर्य कुमार, शुभमन गिल को आपकी मर्जी, आप क्या करना चाह रहे हो, डूसन लेने वाला हूँ। बाकी यहाँ पर से श्रेयस अय्यर रेगुलरिटी बहुत बढ़िया कर रहा है, सूर्य कुमार, ये दोनों ट्रंप कार्ड पिक्स हैं भैया यहाँ पर आपके टीम में। मार्करम दुनिया भर के लोग ले रहे हैं, ऑफ स्पिनर का कोई काम नहीं है, बल्लेबाजी से बहुत ज़्यादा कुछ खास चले नहीं है, वो आपकी मर्जी है आप क्या करना चाह रहे हो। जाडेजा यहाँ पर से इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्पिन पे फंसा सकते हैं। शामी इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ पर से, कुलदीप इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। बाकी मैं बता चुका हूँ यहाँ पर से इंपॉर्टेंट की बात करें तो आपको जसप्रीत बुमराह भी यहाँ पर से इंपॉर्टेंट ही है, तो ऑलमोस्ट आ चुके हैं। मोहम्मद सिराज को थोड़ा ट्राई करना चाहो कर लेना, ट्रम्प कार्ड भी है, एक खिलाड़ी तो यहाँ पर से बैठा हुआ है मोहम्मद सिराज भी। <clears throat> तो मोहम्मद सिराज यहाँ पर ले रहे हो तो फिर जाडेजा को यहाँ पर ड्रॉप करके <clears throat> मार्को या फिर मार्को यानसिन या फिर आर, मार्करम को ले लेना, आपकी मर्जी है किसको ले रहे हो।
तो ये टीम कॉम्पोजिशन ऐसा कुछ बनेगा, ठीक है गाइस। तो आपकी मर्जी है, बाकी आप लोग क्या करना चाहते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ, विराट कोहली को कैप्टन बना रहे हैं यहाँ पर से। वाइस कैप्टनसी की बात करूँ, रोहित शर्मा एक अच्छी चॉइस है, क्विंटन डिकॉक्स ठीक है, रख सकते हो। ये आपके कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बढ़िया चॉइस रहने वाले। होपफुली आप लोग समझ पाए हैं पूरा डिटेल में वीडियो। कुछ भी नहीं समझ में आया कमेंट कीजिए, पसंद आया तो लाइक कीजिए। बाकी कमेंट सेक्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक पिन कर दिया, वहाँ पर सारा अपडेट दे दूंगा होपफुली। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। टेलीग्राम पर जुड़ जाइए और भाई विनिंग चेक कर लीजिए सभी लोग, मज़ेदार विन करने वाले हैं इस मैच में भी, सब लोगों को टीम मिल जाएगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Love you all.